NCP के एक मातर विधायक और परदेश अध्याक्ष कमले सिंग आज BJP में सामिल होने के लिए पहुंचे हैं आप देख सकते हैं कि कमले सिंग जो अब तक NCP के परदेश अध्याक्ष भी रहे हैं पर लगभग दो दसकों से NCP का जहंडा बुलंद कर रहे हैं आज भारतिया जंकतापाटी में सामिल होने के लिए अपने हजारो समर्थकों के साथ इस वक्ते रांचे पहुंचे हैं और कमलेसिंग जी से जानते हैं कि आखिर यहां पर हजारों समर्द को के साथ कमलेसिंग, बीजयपी कार्यालें पहुnhे, आप देख सकते हैं, उनके हजारों समर्द आए ह 올 Dance और कहीं कमलेसिंग के BJP में सामीन होने को लेकर के भी कुछ नाराज़ी की भी बात सामने आ रही थी इस वक्त NCP के वरतमाने परदेशा द्यक्शे वो यहां पर पहुंचे हैं और आप देख सकते हैं कि NCP के जो कमलेसिंग है वो जिस खुली चीप में पहुंचे हैं वो कि नाराज भी हैं लोग आपके BJP में जामिल से चंद दो चार लोग हैं पांच लोग जिसका उसे कोई परक हमको नहीं पड़ता है चंद लोग है और आज हमारे साथ हजारों लोग एक दम साथ में हैं अब जो पड़गे कि आपको सर बीजेपी ना पड़ा चुकि एंडिया कहीं अब आप सर आप NCP में थे NCP भी एंडिया की इसा है तो बीजेपी में आने की चलिया समय के अंसार परिवर्तन हो ता है कितनी खुशी है सर आजे अब पचीज साल के बाद पचीज साल रहें लेकिन वर्थ का यही पुकार है कि हम लोग सब भी देखेंगे हमारे साथ हजारों लोग हैं उसमें बहुत आफ़ा के भी लोग हैं इंडिया की सरकार बनाने का संकल्ब आपने भी ले लिया है अब कोई किंटू परंतू नहीं है आप देख सकते हैं कि हजारों समर्दकों की भी लेकर के कमलेश सिंग जो वरतमान में आप देख सकते हैं यहां पर भारी भीड है समर्दकों की यहां पर कुछ युवा नेता भी आएं कुछ युवा साती भी आएं आप देख सकते हैं कि लोग लगाकार कमलेश सिंग जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं अचा कमलेश यहां पर इधर और लोग पड़ी संख्या में उनकी जो समर्थक है वो गाड़ियों का काफिला लेकर रहे हैं एक तरह से जाम की भी इस्थिति यहां पर उपन हो रहे हैं कई लोग हैं यहां पर जो लोग विरोद कर रहे हैं उनका जोकान बंद हो गया है आज तक वहां से बीजेट भी इस्थितिने आने से और बीजेट में मजबूद लोग इस इतने नाराज लोग उनको मना लेंगे अन्नेश पर जानेंगे यह कहा जा रहा है कि इन पर जो भराष्टाचार कारों तो उसमें बचली पीजेट में जाए अधार बन थे जंता दो लकार दिया है तो जंता का इंप पुरा समर्थन मिला भा सबर्थन है एक लाग से जीता है एक लाग से जीतागे बिल्कुल देखिए यहां पर बहुत खूज हैं तो चार लोग हुए से बिरोद कर रहा है आज के बाद सब सांठ हो जाएगे और इनका चबी जो है बहुत अच्छा है उसे नाबाद के लिए अच्छा कोई बात नहीं है उसको प्रक्राइब करेंगे लिए इनके साथ है इनके साथ है इसे अच्छा पाड़ी जिल्दावाद इनको दिये है आईसा नहीं है कि अच्छा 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 कोई भी हुसेनाबाद में है यह नहीं है अच्छा पिल्कुल तो देखें समर्थक है तो बहुत गमलेज बयाद बेहवार खुशा लाद में है और इनकी लोग प्रियता से यह लोग कितना आए हुए है इनकी लोग प्रियता यह बताता है कि अपने छेतर में क्या है कैसे एक लाग से जादा जीतने जा रहे हैं कई लोग यहां पर और भी आ हैं कहां से आए भी यह गंजे आप तो गुल्ड में लग रहे हैं क्या लग रहा है कि फाइदा होगा प्रावू परबंदल में खम्रेश सिंको आने से नो को नो सिट पीजेपी की रहोली में जाएगा क्या लग उनके समर्थे को रेदावा कर रहा है कि नहीं बल्कि उनके आने से पलामू पर मंडल की जो कुल चुण के उनकि समर्थकों का दावा हो यह तो आने वाले चुनाव परिणाम के बाद पता चलेगा फिलाल अपने बाद समर्दकों के साथ यहां पर वो ज्वाइन करने के लिए पहुंगे हैं और अब उस सदस्ता ग्रहां करेंगे भारतिय जनकों पार्टी के लिए ग्राची से मैं अशोग पुमाइद